आपको मेरे साथ लंगूर प्रदेश चलकर उस वानर के प्राण बचाने ही होंगे आपको मारूती ने उस वानर को बचाने का धायत तो सौपा है ना मैं अवश्य वहाँ जाओ मेरे चित्रांगदा महराज आपके सच्छी प्रेम ने मित्यों को भी मेरे करीब नहीं आने दिया महराज आज आपके चित्रांगदा आपके सामने जीवित है महराज सूरत की महराज सूरत की देव पुत्री चित्रांगदा की देव पुत्री चित्रांगदा की आप महाराज के सादर अभीनंदन है तेवी आप महराज के साद महर में पदहर ले हम राजगरु से कुछ बाते करके अभी आते हैं चाहिए राजकुरुजी यह तो अच्छा हुआ जो महाराज की स्मृति वापस आ गए और अब विश्वस्थ हैं अब आगे क्या करना है महाराज का वापस लौट कराना तो हम सब के लिए बहुत ही प्रसन्नता की बात है किन्तु अब विडंबना ये है कि महाराज देवी चित्रांगदा से विवाह किये बिना नहीं मान सकते हैं और इन दोनों के विवाह होने का अर्थ है कि महाराज की मृत्तु देवी चित्रांगदा के पितार विश्व कर्मा देव का श्राप है ये किन्तु राजगुरु जी इन दोनों का विवाह शीक्र होना आवशक है मरुती देवों के वर्दान और श्राप कभी निश्वल नहीं होते क्या तुम चाहते हो कि महाराज की मृत्तु हो जाए ये आप क्या कह रहे राजगुरु जी मैं तो ये चाहता हो कि महाराज पर लगाओ अश्राप समाप्त हो जाए और वो महाराज और देवी चित्रांगदा के विवास से ही समाप्त होगा क्या तुम सत्य कह रहे हो मारुती हाँ राजगुरु जी मेरी मानिये और इन दोनों का शिगर से शिगर विवा कराने का प्रयाज कीजिए तुम एक अनोखे वालोख हो मारुती तुम्हारी बात मानने से हम मना कर ही नहीं सकते हैं इस विशय पर हम महाराज से अवश्य बात करेंगा बाली जी आज आपके धहरे की कड़ी परिक्षा होने वाली है मरकटेश बदले की आग में जल रहा है कुछ भी हो सकता है आप निश्चिन्त रहें जामवन जी मुझे आभास है कि वहाँ क्या हो सकता है बाली जी आपकी ओर से तो मैं निश्चिन्त ही हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ आपको कोई परास्थ नहीं कर सकता है किन्तो मेरी चिन्ता कुछ और ही है इसके लिए आपको बल की नहीं धैडिकी आवशकता है आप सबस्च कहिए जामवन जी आप कहना क्या चाहते हैं वाली जी आप तो जानते हैं मारूती कोई साधारण बालक नहीं है वो जो कुछ भी करता है उसके पीछे महान उद्देश छिपा होता है ये तो सत्य है जावन जी मेरे लिए मारूती ने जो कुछ भी किया है वो महान तपस्त्वी के लिए भी संभव नहीं था किसी के श्राप का मोचन करना तो ईश्वर का कारिय है और यदि ये कारिय मारूती स्वयम करना चाहता है तो मैं भी वैसा ही करूँगा जैसा मारूती चाहता है हाँ, बाली जी, मारूती चाहता है कि वानरों और लंगूरों में मित्रता हो जाए इसके लिए आपको बहुत समझधारी से काम लेना होगा ठीक है जामवन जी मुझसे जो कुछ भी बन पड़ेगा मैं करूँगा ठीक है चलिए बस वही रुक जाओ बसी बार करेंशा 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 ऊडेगा लाओर टूने प्रुशने चलिए यही रुक रड़ हुआ धिस यही रुक बार रहा है प्रफाब डोल भगॉपस jaki दो पनूर आप मुर बता पोप्रेज़ अजिदे ल scalar प्रहाफ प्रह constituents प्रप्रम प्रफépoque प्रये प्रह। प्रोव सब करें लिक करें लिक प्रबसकर तो पाली अंतता तू आही गया जैनिको पकड़ लो इसे पाली तेरे विश्वास घात के कारण मेरी प्यारी बेहन इस संसार से चली गई कि तु अब मैं तुझे भी उसके पास पहुचा दूँगा तुझे बदला चुकाना होगा तुझे उसके साथ किये वे छलका बदला चुकाना होगा ले जाओ इसे और कारागार में डाल दो जांवन जी मुझे आप पर पूर्ण विश्वास था आज मैं बाली को मार कर अपनी मृत बहन की आत्मा को शांती प्रदान करूँगा और बाली की मृत्यू के बाद मैं अन्य किसी वानर को नहीं मारूँगा ये मेरा वचन है आपसे इन तो बाली को तो मरना ही होगा महराज आपको सकुषल देखकर हम बहुत प्रसन्य है अब भले ही हमारे विवाना हो पाए किन्तो आपको देखकर ही हम अपना सारा जीवन सुख से बिता देंगे चितरांगदा तुमने हमारे प्राणों को बचाने के लिए अपने जीवन को ही समाप्त करना चाहा ये तुम्हारे प्रेम की पराकास्टा थी किन्तो महराज ये मेरी सबसे बड़ी भूल थी मेरी एक भूल ने आपका जीवन तहस नहस कर दिया यहां की सारी प्रजा मेरी ही कारन दुखी थी ये सब मेरे ही वज़ा से हुआ है चितरांगदा तुम इस तरह अपने आपको दोश मत दो जो हो गया उसे भूल कर आने वाले समय के बारे में सोचो हमारी परंपरा के अनुसार बिना विवा किये हम एक साथ नहीं रह सकते और तुम से एक बार बिछड़ने का परिणाम भी तुम देख चुकी हो किन्तु महराज हम विवा नहीं कर सकते देवी आपको विवा महाराज स्रही होगा यह तुम क्या कह रहे हो मारुती देवी हम भी यही चाहते हैं महाराज आप शिक्र विवा करके देवी चित्रांगदा को महारानी बना लीजे हमारी भी यही इच्छा है किन्तु आप देवी चित्रांगदा को मना लीजे मैं तुम्हें श्राप देने के लिए आया हूँ यदि तुमने सूरत के साथ विवाह किया तो विवाह मंडप में ही उसकी मृत्यू हो जाएगी यह श्राप है दुखी पिता का और इस श्राप से तुम्हारी मुक्ति कभी नहीं होगी चित्रांगदा कभी नहीं राजगुरुजी हम यह कैसे मालने पिता जी का श्राप है कि हमारा विवाहित जीवन कभी भी सुखी नहीं रहेगा विवाह होते ही महराज का जीवन संकट में देवी आपको अभी अधूरस अच्छी ग्यात है पूर्ण सत्य यह है कि जिस प्रकार आपको अपने पिता की आग्या की अवेलना करने के कारण शापित होना पड़ा है उसी प्रकार आपके पिता को भी आप पर अध्यचार करने के कारण शापित होना पड़ा है आपकी पुका प्रोवी आप पर अध्या चल्ट करने के कारण शाप्रित होला पड़ा है महरूती ये तुम क्या कह रहे हो यही पूर्ण सित्य देवी यदि आविवन नहीं करेंगी तो आपके पिता ते विश्व कर्मा का शाप दूर नहीं होगा क्या हुआ पिताजी को किसने दिया उन्हें शाप्रित देवी रिशी रितिक द्वज ने आपके पिता को वानर होने का श्राप दे दिया आपने देवता होकर एक पशु की भात विवार किया है इसलिए मैं आपको शाप देता हूँ तुम अभी इसी समय आनर हो जाओ और आप वे वानर रूप में प्रित्वी पर भटक रहें तुम तो पिता जी ने प्रिशी रितिक द्वज का क्या बिगाड़ा था ये तो विदी का विधान है जो जैसा करता है वैसे ही उससे भोगना पड़ता है फिर वो चाहे देवो दानवो या मानव सबको उसके कर्मों का फल मिलता है किन्तु मारूती तुम ये सब कैसे जानते हो देवी वो हमारे राज्य में कई लोगों को गायल कर चुके है किन्तु में प्रूब ये जादे लोगना प्रूप ये जादेवी जादेश पिताजी के साथ इतना बड़ा अनर्थ हो गया और हमें पता भी नहीं चला जब तक विश्व कर्मादेव आपका कन्यादा नहीं करेंगे तब तक वो अपने आपको भी नहीं पहचान पाएंगे इसलिए आपका विवा होना अतियावश्यक है किन्तु उनके श्राब का क्या होगा जो उन्होंने हमी दिया है उन्होंने विवा ना करने के लिए श्राब दिया था किन्तु जब वे श्वयम अपने हाथों से आपका कन्यादान करेंगे तो श्राब का स्वते ही शमन हो जाएगा किन्तु मारुती इतना याद रखना अगर पिताजी सही समय पर विवाह में नहीं आए तो महराज का जीवन संकट में आ जाएगा तेवी आप चिंता ना करें आपका कन्यादान देविश्वक कर्मा के हाथों से ही होगा बाली तूने मेरी बेहन के साथ प्रेम करके उसे धोका दिया। मुझसे मित्रता करके छल किया मेरे साथ आज मैं तुझे तेरे सभी पापों के दंड दूँगा। देख बाली देख मेरी चीती जाती हस्ती खिल खिलाती प्यारी सी मासूम बहन जिसके साथ तू कभी प्रेम करता था। आज वो पत्तर की बेचान मुरत बनकर यहां खड़ी है। तेरे कारण बाली, तेरे कारण। तू ने मुझे दोखा दिया। तू ने मेरी बेहन के साथ चल किया। तेरे कारण मेरी बहन मर गई। क्यों किया तू ने ऐसा वाली। क्यों किया। वो तो तेरे साथ सच्चा प्रेम करती थी ना। मैं भी कितना विश्वास करता था तेरे पर। क्यों किया। रुक्जिये महराज। तरह तरह क्यों के लाष क्यों कि silए तुमयाओ महाराज, इन्हें छोड़ दीजिए इनका इसमें कोई दोश नहीं है आपके अपरादी मैं हूँ जोट बॉल रही हो तुम अपने पती को बचाने के लिए जोट बॉल रही हो तुम नहीं महाराज, सकता तो यह है महाराज बाली आपकी बहन से उतना ही प्रेम करते है जितनी आपकी बहन महाराज बाली आपकी बहन से उतना ही प्रेम करते है जितनी आपकी बहन पुत्र राजवैद को वचन दिया था कि मैं अपने बड़े बेटे का विवा तुम्हारी बेटी तारा से करूँगा यह तो मैं नहीं जानता कि तुमने कैसे क्या किया किन तु इतना अवश्य जानता हूं कि हमारे राजवी में जो खुशिया लोट आई हैं वो तुम्हारे कारण ही हुआ है